बिस्मिल्ला वह्मानिवाहीम असलम्लेकूम दियर स्टूरेंट्स, होप यू और आल फाइन, वे अज़ आज हम एक्सेसाइब 1C का सेकेंड पार्ट स्टार्ट करेंगे, जिसमें हमने एक सेट को वेंड डायग्राम में शो करना है, वो कौन से स्टूरेंट्स है जो फ्लैट में रहते हैं और वो कौन से स्टूरेंट्स है जो हाउस अपने घरों में रहते हैं, हमने उनके सेट को वेंड डायग्राम में शो करना है, first of all देखें आप हमने when diagram के लिए क्या draw करना है rectangular box और इसमें एक center center में circle और circle में कौन से element draw होते है universal set जो हमें question में पूछे को first of all हमने write करना है students who live in flat के वो कौन से student है जो flat में रहते है students who live in flat zen, blal, etc ऐसे लड़के जो flat में रहते हैं उनके हमने name circle में mention करने है and बाहिर हमने वो name mention करने हैं जो flat में नहीं रहते हैं जाहिद, असद, आसिव, etc ऐसे वो लड़के जो flat में नहीं रहते हैं उनके name हमने बाहिर mention करने हैं और circle में हमने वो नेम मेंचन करने हैं जो फ्लैट में रहते हैं Students next part देखें Students who live in house वो students जो घरों में रहते हैं उसको हमने कहां मेंचन करना है Center circle में Show करना है Students who live in house अली, अकबर, एहमद, ETC ऐसे लड़के जो अपने घरों में रहते हैं उनके नेम हमने Circle में मेंचन करने हैं और बाहिर उन लड़कों के नेम मेंचन करने हैं रशीद, ताहिर, ETC के जो अपने घरों में नहीं रहते हैं Clear है Next part देखें Animals that eat plants and animals that eat meat वो जानवर हमने मेंचन एक सेट में वेन डाइगराम में शो करने जो पोदे खाते हैं और दूसरे वेन डाइगराम में हमने शो करने जो गोश्ट खाते हैं हमने First वेन डाइगराम डेडी की है Animals that eat plants वो जानवर जो पोदे खाते हैं जैसे Cow, Goats, Horse और ऐसे जानवर जो पोदे खाते हैं उसको हमने Circle में में मेंचन किया है Universal Set में और बाहिर उन जानवर को मेंचन किया है Tiger, Cat, Bear, ETC ऐसे जानवर जो पोदे नहीं खाते बाहिर हमने उन जानवर को मेंचन करने हैं जो पोदे नहीं खाते और Circle में उनको मेंचन करने हैं जो पोदे खाते हैं जानवर ठीक है Next पार देखें इसका इसी question का animals that eat meat जो जानवर गोश्ट खाते हैं वो कौन से जानवर है उनको हमने कहां शो करने है circle में tiger, lion, cat, etc ऐसे जानवर जो गोश्ट खाते हैं वो हमने circle में mention करने है और बाहिर हमने वो जानवर mention करने है शो करने है जो गोश्ट नहीं खाते जो गोश्ट एसे जानवर students आपने question number 2 and 3 को इसी तरह copy work पर write करना है today lecture is over Allah आपिस